दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं हाल ही में आई मूवी Bramayugam को, जिसकी कहानी आपको तुम्बाड़ और कांतारा की याद दिला देगी। मूवी बहुत ही अमेजिंग है, इसलिए आप वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। हम चलिए कहानी शुरू करते हैं। तो मूवी की शुरुआत में हम कोरा और तेवन नाम के आदमी को देखते हैं, जो कि एक जंगल में बैठकर आग जलाते हैं। उनकी बातों से हमें पता चलता है कि उन दोनों को साथ में एक नदी पार करनी है, जो कि वे आज रात को पार नहीं कर सकते, इसलिए वह सो जाते हैं। अगले सीन में थेवन की आंख खुलती है तो कोरा उसके साथ नहीं होता। फिर थेवन कोरा को आसपास देखता है। तब हम देखते हैं कि कोरा किसी लड़की की ओर खिंचा जा रहा है, जो कि काफी सुंदर है और उसने कपड़े भी नहीं पहने हैं। थेवन अब समझ जाता है कि वह लड़की कोई यक्षिणी है, जो कि लोगों को वश में कर लेती है। फिर थेवन कोरा को काफी होश में लाने की कोशिश करता है, मगर कोरा होश में आता ही नहीं, जिसके बाद थेवन यक्षिणी के डर से वहां से भाग जाता है। इधर कोरा यक्षिणी की सुंदरता देखकर उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करता है, पर यक्षिणी कोरा को मार के उसका खून ही पी लेती है। अगले दिन थेवन भूखा प्यासा जंगल में घूमता रहता है और नदी किनारे जाकर पानी पीता है। तब हम देखते हैं कि सामने काफी बड़ा वाटरफॉल है, जिसको पार करना आसान नहीं है। थेवन अब जंगल में भटकता रहता है। तब उसको जंगल के बीचों बीच एक बहुत बड़ा और पुराना मेंशन दिखता है। फिर थेवन खाने की तलाश में उस मेंशन के अंदर जाता है और वहाँ पर रखा एक नारियल खाने लगता है, क्योंकि उसको काफी भूख लगी थी। उसके बाद एक आदमी थेवन को रोकता है। फिर थोड़ी देर बाद उस मेंशन का मालिक कोडुमन पुट्टी वहाँ आता है, जो कि थेवन के बारे में पूछता है कि वह यहाँ पर कैसे आया। तब थेवन पुट्टी को बोलता है कि वह एक संगीतकार है, जो कि जंगल में भटक गया है और भूख के कारण खाने की तलाश में वह यहाँ पर आया है। अब हमें पता चलता है कि जो आदमी थेवन को नारियल खाने से रोक रहा था वह कोडुमन पुट्टी का कुक है। पुट्टी अब थेवन को गाना सुनाने को कहता है। तब थेवन काफी अच्छे से गाना सुनाता है, जो पुट्टी को काफी अच्छा लगता है और वो थेवन को कुछ दिन यहीं पर रुककर आराम करने और खाना खाने को कहता है। यहाँ थेवन और कोडुमन पुट्टी के बीच के सीन को देखकर हमें पता चलता है कि कोडुमन पुट्टी एक ब्राह्मण है और थेवन नीची कास्ट का, क्योंकि थेवन और कुक दोनों ही पुट्टी के सामने सर झुकाकर खड़े थे। और पुराने समय में ऐसा ही होता था कि ब्राह्मण नीची कास्ट के लोगों को देखते ही उनके मास्टर बन जाते थे। उसके बाद कुक अब थेवन को उसका कमरा दिखाकर समझाता है कि उसको दक्षिण दिशा में कभी नहीं जाना, क्योंकि वहाँ खतरा है और रात को यहाँ अजीब अजीब सी आवाजें आती रहती हैं। अगर तुमको यहाँ सही सलामत रहना है तो सब चीजों को इग्नोर करना होगा, नहीं तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। रात को अब थेवन पुट्टी को गाना सुनाकर अपना खाना खाता है और भगवान को शुक्रिया अदा करता है कि उसको इतने घने जंगल में खाने और रहने की जगह मिली, जिससे पुट्टी थेवन से गुस्सा होकर कहता है कि खाना तुमको मैंने दिया है तो तुम भगवान को शुक्रिया क्यों कह रहे हो, ये सब भगवान का नहीं बल्कि तुम्हारे भाग्य का खेल है। जिसके बाद थेवन उसके गलत कहने पर पुट्टी से माफी मांगता है, क्योंकि वह उससे नाराज नहीं करना चाहता था। अगले सीन में थेवन अपने कमरे की तरफ जाता है। तब वह देखता है कि कुक खाना लेकर उनके ऊपर वाले कमरे में जा रहा है, जो कि काफी अजीब बात थी, क्योंकि उन तीनों के अलावा उस मेंशन में कोई था ही नहीं। थेवन अब दो नंबर करने जाता है। तब वह देखता है कि वहाँ पर काफी सारी कब्रें खोद रखी हैं, मतलब कि काफी सारे लोगों को मारकर वहाँ गाड़ा हुआ है। इससे डर के थेवन वापस आ जाता है। फिर उसको ऊपर से अजीब आवाजें आने लगती हैं। तब थेवन ऊपर जाकर देखता है तो उसको वहाँ खाना पड़ा मिलता है और एक जंजीर से कोई तो बंधा पड़ा था।
जैसे ही वह जंजीर की आवाज उसके पास आने लगती है तब थेवन डर के मारे अपने कमरे में जाकर सो जाता है। अगले दिन थेवन पुट्टी को देखता है कि उसके पास पासे वाला गेम है जिसमें लोगों को कुछ दांव पर लगाकर खेलना होता है। तब पुट्टी थेवन को उसके साथ ये गेम खेलने के लिए कहता है, पर थेवन पासे को हाथ में लेकर कहता है कि उसके पास तो कुछ है ही नहीं दांव पर लगाने के लिए। फिर पुट्टी कहता है कि तुम्हारे पास सबसे कीमती चीज है तुम्हारा समय, जिसको तुम दांव पे लगा सकते हो। जिसके बाद पुट्टी कहता है कि अगर मैं हारा तो तुम यहाँ से जा सकते हो और तुम हारे तो तुम्हें पूरी जिंदगी भर यहाँ मेरा गुलाम बनकर रहना होगा। तब थेवन मना कर देता है क्योंकि वह पूरी जिंदगी इस मेंशन में गुलामी करके नहीं बिताना चाहता था। उसके बाद पुट्टी थेवन से पासा मांगकर अपना हाथ पीछे कर लेता है, जिस कारण थेवन के हाथ से पासे गेम पर गिर जाते हैं और थेवन को ना चाहते हुए भी गेम खेलना पड़ता है। अब दोनों ही काफी देर तक गेम खेलते हैं और लास्ट में कोडुमन को जीतने के लिए दोनों पासों में छह चाहिए होते हैं, पर एक में छह आता है और एक में दो। तब पुट्टी पासे को देखता है और पासा अपने आप ही पलट कर छह हो जाता है। फिर पुट्टी हंसने लगता है कि मतलब अब थेवन को यहाँ पर गुलाम बनकर रहना होगा। थेवन अब किचन में जाकर कुक से बात करता है। तब कुक थेवन को कहता है कि तुम पुट्टी का कभी विश्वास मत करना, वह एक नंबर का धोखेबाज आदमी है और तुम्हें उसका असली चेहरा जल्दी नजर आएगा। रात को अब पुट्टी खाना खा रहा होता है तब वह थेवन की माँ के बारे में बात करता है, जिसे सुनकर थेवन चौंक जाता है क्योंकि थेवन ने अभी तक पुट्टी को अपनी माँ के बारे में बताया नहीं था, तो वह उसके बारे में कैसे जानता है। फिर पुट्टी थेवन को कहता है कि उसको एक स्लेव की तरह बेच दिया गया था, जिसके बाद वह जंगल में भटक कर यहाँ आ गया और ये सारी बातें सच थी। इस सीन को देखकर ऐसा लग रहा था कि पुट्टी को थेवन के बारे में सब पता है। फिर पुट्टी थेवन से पूछता है कि आज कुक तुम्हें मेरे बारे में बोलकर क्या भड़का रहा था। तब थेवन डर के मारे कहता है कि कुछ भी तो नहीं, पर पुट्टी उसकी बात नहीं मानता क्योंकि उसको पता था कि थेवन झूठ बोल रहा है। उसके बाद पुट्टी थेवन को कहता है कि कुक ऐसा ही है, उसने मेरे पिछले सेवक को भी ऐसे ही भड़काया था, जिसके कारण उस सेवक ने उसके साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया, तो पुट्टी ने उसको मरवा दिया और उसकी लाश बाकी लोगों की तरह पीछे खेत में गाड़ रखी है, जो कि थेवन देख चुका था। अब कुक पुट्टी के पास आता है तब पुट्टी कुक को गुस्से में भला बुरा कहकर उसको अपना सिर झुकाने के लिए कहता है, पर कुक अपना सर झुकाता ही नहीं, जिससे पुट्टी को काफी गुस्सा आता है और वहाँ की सारी चीजें हिलने लगती हैं, जैसे वहाँ भूकंप आ गया हो। फिर पुट्टी अपना हाथ आगे करता है और कुक को दूर से ही अपने पास खींचकर उसका गला घोटने लगता है। फिर थोड़ी देर कुक को तड़पाने के बाद पुट्टी कुक को छोड़ देता है। थेवन भी अब समझ जाता है कि पुट्टी कोई आम आदमी नहीं है, उसमें जरूर कोई शक्ति है। इसकी थोड़ी देर बाद जब कुक इतनी धुलाई होने के बाद नहाकर किचन में जाता है तब थेवन कुक से पूछता है कि ये पुट्टी असल में है कौन, और फिर कुक थेवन को पुट्टी की पूरी स्टोरी बताता है कि पुट्टी के एक ज्ञानी पूर्वज ने माता वाराही देवी की पूजा करके प्रसन्न किया। फिर माता ने उसको एक जादुई बॉक्स दिया जिसके अंदर एक पिशाच था जो कि उनकी सारी इच्छा पूरी करता था और उस पिशाच का नाम छट्टन था। पुट्टी के परिवार वाले बाद में छट्टन को बंदी बनाकर उसको तड़पाते और अपना काम निकालते थे, जिससे परेशान होकर छट्टन ने पुट्टी के परिवार के मालिक को बोला कि उसके मुंह के अंदर देखने पर उसको नर्क दिखेगा। जैसे उन्होंने छट्टन के मुंह में देखा तो छट्टन ने उनकी आत्मा को कंज्यूम करके खा लिया, जिसके बाद छट्टन ने कोडुमन की पूरी फैमिली को ही एक एक करके मार दिया। फिर बाद में बड़े बड़े ज्योतिष और विद्वान आए पर कोई भी छट्टन को पकड़ नहीं पाया। फिर एक दिन कोडुमन पुट्टी खुद उस मेंशन में आया, तब से पुट्टी इस मेंशन में है और क्या पता शायद पुट्टी ने ही छट्टन को हरा दिया हो। उसके बाद अब थेवन चुपके से देखता है कि पुट्टी यक्षिणी के साथ इंटीमेट हो रहा है। जैसे यक्षिणी थेवन को देखती है तो थेवन फटाफट अपने कमरे में जाकर सो जाता है। अगले दिन थेवन कुक को उसके साथ वहाँ से भागने को कहता है, पर कुक थेवन को इग्नोर कर देता है। फिर थेवन अपने कमरे में जाकर सामान बांधने लगता है। तभी एकदम से पुट्टी थेवन के पास आता है। थेवन अब डर के मारे पुट्टी को कहता है कि उसको यहाँ से जाना होगा, पर पुट्टी कहता है कि इतनी बारिश में कैसे जाओगे, पर वहाँ तो बारिश हो ही नहीं रही थी। तभी एकदम से बारिश होने लगती है। ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर सब कुछ पुट्टी के कंट्रोल में है। रात को पुट्टी थेवन से बात करता है, तब वह थेवन से थोड़ा चिड़ा चिड़ा लग रहा था और जब भी ऐसा होता है तो कोडुमन अपने सेवक को मार देता है। थोड़ी देर बाद थेवन कुक के पास जाता है, तब कुक थेवन को शराब देता है। फिर थेवन कुक को बताता है कि उसकी माँ ने उसको एक बाली दी थी जिसको वह अपने दाहिने कान में पहन के रखता है और उसकी माँ उसका वेट कर रही होगी, तो उसको यहाँ से जल्दी जाना होगा। जिसके बाद थेवन अपने कमरे में जाकर सो जाता है। यहाँ दोस्तों इनकी बातों से हमें यह भी पता चलता है कि इस मेंशन में जो भी आता है वो अपने बारे में ज्यादा कुछ याद नहीं रख पाता और अधिकतर चीजें तो वो भूल ही जाता है। अगले दिन जब थेवन सुबह उठता है तो वह अपने सामने काफी डरावने पिशाच को देखता है जो कि शायद छट्टन था। इससे वह काफी ज्यादा डर जाता है और उसकी एकदम से आंख खुलती है, मतलब कि थेवन सपना देख रहा था। थेवन अब कुक को देखता है कि वह खड्डा खोद रहा है, मतलब कि अगली मरने की बारी शायद उसकी ही है, इसलिए थेवन उस मेंशन को छोड़कर भागता है। तभी उस मेंशन के गेट पर पहुंचते ही थेवन को खून की उल्टियां होने लगती हैं, जिसके बाद थेवन काफी बुरी हालत में वापस आता है। तब पुट्टी थेवन को कहता है कि कोई भी आदमी मेरी इजाजत के बिना यहाँ से नहीं जा सकता, अगर तुमको यहाँ से जाना है तो मेरे पैरों में पड़कर भीख मांगनी पड़ेगी। थेवन ऐसा ही करता है, पर पुट्टी मना कर देता है। थेवन अब कुक से मिलता है तो कुक थेवन को ऊपर के कमरे में ले जाता है, जहाँ थेवन देखता है कि ऊपर पुट्टी की लाश पड़ी है, मतलब कि जो आदमी मेंशन के अंदर है वह छट्टन है जिसने पुट्टी का रूप ले लिया है और अब वह इस मेंशन में राज करता है। छट्टन ने अब तक पुट्टी को ऊपर जंजीर से बांध कर रखा हुआ था और आज फाइनली कोडमैन पुट्टी तड़प कर मर गया, इसलिए कुक उसकी लाश को गाड़ने के लिए खड्डा खोद रहा था। यानी कि दोस्तों छट्टन एक पिशाच है, इसलिए उसके पास इतनी सारी शक्तियां हैं और वह लोगों की बातें दूर से भी सुन लेता है। थेवन और कुक अब पुट्टी की लाश को गाड़ देते हैं। तब कुक थेवन को बताता है कि उनके पास यहाँ से निकलने का एक तरीका है जो कि मेंशन के बेसमेंट में है, जहाँ तहखाने में एक दिया है जो आज तक बुझा नहीं है। अगर वे उस दिए को बुझा दे तो छट्टन की शक्तियां कम हो जाएंगी और वह वहाँ से बचकर जा सकते हैं। बस दिक्कत एक ही है कि वह दिया तहखाने में बंद है और उसकी चाबी छट्टन के पास है और वही उस दिए की रक्षा करता है। थेवन अब समझ जाता है कि अगर उसको यहाँ से बचकर जाना होगा तो उसको चाबी ढूंढनी होगी। अगले दिन थेवन पुट्टी के पास जाकर उसको पासे का गेम खेलने के लिए कहता है और बदले में दाव पर एक चाबी लगाने को कहता है जो कि काफी कीमती है। तब पुट्टी को शक होता है और वह अपनी कमर पर हाथ मारता है, मतलब कि पुट्टी ने चाबी वहीं पर रखी थी। तभी थेवन बात को चेंज करके कहता है कि वह उसकी आजादी की चाबी की बात कर रहा है, पर पुट्टी थेवन को मना करके चला जाता है। फिर थेवन और कुक अब प्लान करते हैं कि वह आज रात को पुट्टी को काफी शराब और मांस खिलाएंगे, जिसके कारण नशे में वह सो जाएगा। तब वह पुट्टी की कमर से चाबी चुरा कर दिया बुझा देंगे। आपको खाना बना रहा होता है तब पुट्टी आकर कुक का गला पकड़ लेता है, क्योंकि उसने थेवन को उसकी शराब पिलाई थी, या फिर हो सकता है कि शायद पुट्टी को थेवन और कुक के प्लान के बारे में पता चल गया था।
और ये हमें आगे पता चलेगा। फिर कुक के माफी मांगने पर पुट्टी कुक को छोड़कर वहाँ से चला जाता है। अब रात को थेवन पुट्टी को गाना सुनाता है और फिर पुट्टी को मीट और शराब पिलाकर सुला देता है। उसके बाद थेवन चुपके से पुट्टी की कमर से चाबी निकालने की कोशिश करता है। तभी पुट्टी एकदम से जाकर थेवन का गला पकड़ लेता है, क्योंकि पुट्टी को कुक और थेवन के प्लान के बारे में पहले ही पता था। पुट्टी अब थेवन को उसके मुंह के अंदर देखने को कहता है ताकि वो उसकी आत्मा को खींच कर खा सके, पर तभी एकदम से पुट्टी पीछे हो जाता है। अब हमें मूवी में मेन ट्विस्ट दिखाते हैं, जहां हमें पता चलता है कि कुक ने पहले ही चुपके से पुट्टी की कमर से चाबी चुरा ली थी, जब पुट्टी ने किचन में आकर उसका गला पकड़ा था और कुक को पता था कि पुट्टी उनकी सारी बातें सुन लेता है, इसलिए उसने थेवन को कुछ भी नहीं बताया और अकेले ही प्लान बनाकर सब किया। कुक अब तहखाने में जाकर उस दिए को बुझा देता है, जिसके बाद पुट्टी गायब सा हो जाता है। फिर कुक थेवन से मिलकर कहता है कि ये खेल तो अब शुरू होगा, क्योंकि उनको छट्टन को एक बॉक्स में कैद करना है जहाँ से वह आया था, तभी वह इस मेंशन से निकल पाएंगे और ये सब उनको सूर्योदय होने से पहले करना होगा, नहीं तो छट्टन की शक्तियां वापस आ जाएंगी। कुक अब थेवन को कहता है कि छट्टन अब उनको अलग अलग तरह की बातें बताकर गुमराह करेगा, पर उनको उसकी बातों में नहीं आना है। जिसके बाद कुक और थेवन अब छट्टन को पकड़ने के लिए ढूंढते हैं। तब छट्टन उनके सामने आ जाता है और कुक को नीची जाति का बोलने लगता है। तब हमें एक और सच पता चलता है कि कुक असल में पुट्टी का ही बेटा है, जो कि एक नीची जात की लड़की के साथ संबंध बनाने से हुआ है। मतलब कि कुक के अंदर ब्राह्मण का ही खून है और वो पुट्टी का वंशज है। उसके बाद कुक और थेवन छट्टन से लड़ते हैं और छट्टन को चाकू से मारकर घायल कर देते हैं। फिर एकदम से छट्टन कुक और थेवन को ढकेल कर गायब हो जाता है। अब सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि कुक और थेवन दोनों ही अलग अलग हो गए हैं। एक तरफ कुक जहाँ पर है वह जगह पूरी घूमने लगी है, जिससे कुक गिर पड़कर घायल होता जा रहा है, और एक तरफ थेवन के कमरे की दीवारें उसको कुचलने के लिए आगे बढ़ रही हैं, जो कि सब छट्टन ही कर रहा था। इससे थेवन काफी डर जाता है और उसे लगता है कि वह मरने वाला है, पर कुक कुछ मंत्र पढ़ता है जिससे थेवन और कुक दोनों बच जाते हैं। छट्टन अब कुक को कहता है कि मैं तुम्हारा पिता हूँ, पर कुक छट्टन की बातों में नहीं आता। फिर कुक और थेवन छट्टन को चाकू से मारकर कमजोर कर देते हैं। तब कुक छट्टन के हाथ से अंगूठी निकाल लेता है, जिसके बाद वो छट्टन को जला देता है, जिससे वह आग पूरे मेंशन में फैल जाती है। अब थोड़ी देर बाद पुट्टी पूरा जल जाता है और हम असली छट्टन को देखते हैं, जो कि जली हुई बॉडी से निकलता है और वो देखने में काफी डरावना लग रहा था। छट्टन अब डर के वहाँ छिपने लगता है और कुक अब वह अंगूठी पहनकर छट्टन को मास्टर बनाने की कोशिश करता है। तब थेवन कुक को रोककर कहता है कि तुम ये शक्ति मत लो, क्योंकि जब भी ये शक्ति किसी के पास जाती है तो सब कुछ गड़बड़ हो जाता है। उसके बाद कुक और थेवन के बीच काफी लड़ाई होती है और अंगूठी कुक के हाथ से गिर जाती है। अब वे दोनों आपस में लड़कर काफी घायल होते हैं। तभी एकदम से पूरा मेंशन टूट कर ढह जाता है। फिर सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि थेवन उस मेंशन से बाहर निकल कर जा रहा है और इस बार उसको खून की उल्टी भी नहीं हो रही है। थोड़ी देर बाद कुक थेवन को पकड़कर मारने लगता है, क्योंकि उसको थेवन से अंगूठी चाहिए थी। तब कुक नोटिस करता है कि थेवन की कान की बाली अब बाएं कान पर आ गई है और उसका बर्ताव भी काफी बदल गया है। फिर हम देखते हैं कि असली थेवन तो मेंशन के अंदर दबकर मर गया है, मतलब कि ये आदमी छट्टन है जिसने अब थेवन का रूप ले लिया है। कुक अब अपनी जान बचाकर वहाँ से भागता है। तब उसको नदी में कुछ सैनिक गोली मार देते हैं, जो कि शायद जंगल में घूमकर शिकार कर रहे थे। इससे कुक वहीं पर मारा जाता है।
अब छट्टन नदी के किनारे जाकर वह अंगूठी पहन लेता है, जिसके बाद ये मूवी यहीं पर खत्म होती है। दोस्तों, ये मूवी देखना एक अलग ही एक्सपीरियंस है, जो कि आपको एक बार तो जरूर देखनी चाहिए। ये पूरी मूवी ब्लैक एंड व्हाइट है, पर यह मूवी एक अलग ही वाइब देती है। बाकी आपको ये मूवी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइएगा, और अगला explanation आप कौन सी मूवी पर देखना चाहते हैं वो भी कमेंट कीजिएगा, जिसके सबसे ज्यादा कमेंट होंगे हम वो मूवी ले आएंगे। बाकी अगर आपको हाल ही में एक बेहतरीन मूवी देखनी है तो आप ये वीडियो देख लीजिए।